किया आपके रिलेशन्शिप से परेशान है अगर हां तो मेरा कोई न देना नहीं है बाई मैं तो बात कर रहे वाला हूं सिर्फ एक रिलेशन्शिप की जो है अरिध्माटिक मीम जौमेंट्रिक मीन और हार्मोनिक मीम के बीच में तो चलो शुरुबात करते हैं तो भायो अरिद्माटिक मीन, जॉमेट्रिक मीन और हर्मोनिक मीन यह तीनों ही हम लोग पिछले कुछ वीडियो में कवर कर चुक है अब वक्त है कि हम इन तीनों के बीच के रिलेशन्शिप पढ़ने बहुत चारे questions exam में इनके रिलेशन्शिप से आते हैं तो एक एक करके इनके रिलेशन्शिप डिस्कुस करते हैं दो points है relationship में between AM, GM and HM सबसे पहला point यह है कि तुब कोई भी numbers ले लो AM हमेशा GM से बड़ा होगा या फर बराबर होगा और GM हमेशा HM से बड़ा होगा या बराबर होगा मैं derive करके बताता हूं अगर मैंने 5 numbers लिए 2, 4, 6 और 8 इसका अगर मैं arithmetic mean निकालूंगा तो मेरा arithmetic mean आएगा 2 plus 4 plus 6 plus 8 divided by 4 याने की 5 इसका अगर मैं geometric mean निकालूंगा तो बहाएगा 2 into 4 into 6 into 8 की खोपड़ी पे 1 by 4 calculate करते है 2 into 4 into 6 into 8 दो बार under root तो मेरा geometric mean आएगा 4.42 अगर मैं harmonic mean निकालूंगा तो harmonic mean आएगा 4 divided by 1 by 2 plus 1 by 4 plus 1 by 6 plus 1 by 8 calculate करते है 2 divided equal to m plus 4 divided equal to m plus 6 divided equal to m plus 8 divided equal to m plus mrc divided equal to multiply by 4 तो मेरा harmonic mean आजाएगा 3.84 अगर तो मने notice किया तो same set of observations के लिए अगर तो मने notice किया तो इन 4 observation के लिए मेरा am आया 5 gm आया am से थोड़ा छोटा 4.42 और harmonic mean आया और कम 3.84 हमेशा याद रखना अगर observations distant है तो am gm से बढ़ा होगा और gm hm से बढ़ा होगा तो am is greater than gm is greater than hm ये बात हमें समझ में आ गई अगर observations different है तो अगर सारे observations को मैं same कर दू suppose question में दिया होता 2,2,2,2,2 तो इसका am भी आता 2 gm भी आता 2 और hm भी आ जाता 2 यानि अगर सारे के सारे observations same होंगे तो am होगा gm के बढ़ाबर और gm होगा hm के बढ़ाबर तो भाईो दो बाते बोली अगर observations different है तो am gm से बढ़ा है और gm hm से बढ़ा है अगर सारे के सारे observations same है तो am gm के बढ़ाबर है और gm hm के बढ़ाबर है तो कुल मिलाकर बात ये हुई कि अगर question कुछ ना बोले question ये भी ना बता है कि observation distinct है या फर same है तो am greater than equal to होगा gm और gm greater than equal to होगा hm तो हम इसको summarize कर सकते हैं और ऐसा लिख सकते हैं कि अगर observations distinct है तो am greater than gm greater than hm अगर observation same है तो am equal to gm equal to hm और अगर कुछ भी ना बोला जाए question is silent तो उस case में am is greater than equal to gm is greater than equal to hm तो तीन important बात जो तुम्हाद रखनी है अगर अलग-अलग observations है तो am gm से बढ़ा होगा gm hm से बढ़ा होगा अगर सारे observation same है तो am gm hm तीनों बराबर होंगे और अगर question कुछ भी ना बोले question चुपकी है तो am gm से बढ़ा होगा या बराबर होगा gm hm से बढ़ा होगा या बराबर होगा तो लिख दो यह property in the champions वाला chat तो पहली relationship मैंने लिख दी भाई एक और relationship है जो am gm और hm में exist करती है एक tongue twister हम लोगने harmonic mean में लिया था ऐसे यहां पर एक और tongue twister है geometric mean is the geometric mean of arithmetic mean and harmonic mean याने कि फिर वही बाद चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदी के चम्मस से चांदनी राथ को चटनी चटाई ऐसा ही tongue twister है लिखते है इसको तो gm हो जाता है under root of am into hm याने कि अगर कोई भी set of observations given है और मुझे geometric mean निकाला हो और am given हो और hm given हो तो geometric mean का formula होगा under root of am into hm अगर तुम लोग observe कर रहे हो तो दो number का geometric mean होता है a into b का under root तो this is nothing but geometric mean of am and hm तो सही तो कहा मैंने geometric mean is the geometric mean of arithmetic mean and harmonic mean derive करते है अगर मां 2468 की बात करूँ तो मेरा gm आया था 4.42 am आया था 5 और hm आया था 3.84 तो gm होना चाहिए under root of am into hm याने की gm is gm of am and hm तो gm की value आनी चाहिए 4.42 देखते हैं क्या 4.42 under root of 5 into 3.84 के बराबर है क्योंकि harmonic mean की value थी 3.84 और arithmetic mean की value थी 5 चेक करते हैं अगर मैं करते हूं 5 into 3.84 और दबा देते हूं under root तो मेरा answer आता है 4.38 which is approximately correct क्योंकि यहां पर 3.84 के बाद भी digits होंगी जो मैंने consider नहीं किया है तो सही तो बोला मैंने geometric mean is the geometric mean of arithmetic mean and harmonic mean यह दूसरा pointer relationship का between am gm and hm exam में भी से कुछ questions आए exam के questions देखते हैं तो देखो इस question में geometric mean दे रहा है 6 arithmetic mean दे रखा 6.5 और तुम्हें निकालना है harmonic mean तो बच्चे बहुत परिशान हो जाते हैं कि यार harmonic mean कैसे निकालूंगा am given and gm given harmonic mean तो निकाली नहीं सकता ना मेरे पास n है ना x1 ना x2 है तो याद रखना यह relationship वाला question है लिको gm is equal to under root of am into hm तो gm की जागे मने रख दिया 6 यहां पर हुआ under root 6.5 into hm अगर मां दोनों से स्क्वेरिंग करता हूं तो यह हो जाएगा 36 अगर मां दोनों से कर रहे हो तो यहां पर relationship number one भी satisfy हो रही है am बड़ा है gm से और gm बड़ा है hm से तो am is greater than equal to gm is greater than equal to hm तो चलो एक और question करते हैं इस question में दे रखा है harmonic mean दो numbers के बीच में 4 तुम में बताना है कि arithmetic mean और geometric mean क्या होंगे अगर equation 2a plus g square equal to 27 तो ऐसे question में हमेशा करना है knockout तो इस question में दे रखा है कि harmonic mean दो numbers के बीच में 4 arithmetic mean और geometric mean की equation 2a plus g square equal to 27 तो पता लगाओ वो दो numbers कौन से हैं तो ऐसे question में हमेशा करना है knockout यहां पर relationship relationship का दिमाग मत लगाना simply कर देना knockout दो number ढूण लो उसका harmonic mean निकाल के देखो harmonic mean आना चाहिए 4 फिर उसका arithmetic mean निकालो geometric mean निकालो और देखो क्या equation satisfy हो रही है या नहीं हो रही है तो option number a suppose given है 8,4 और option b given है 6,3 चेक कर दें कि option number a से equation satisfy होती है अगर option number a का harmonic mean निकालो तो option number a का harmonic mean आएगा 8 divided equal to m plus 4 divided equal to m plus mrc divided equal to multiply by 2 तो harmonic mean आ रहा है option number a से 5.33333 याने कि option number a मेरा answer हो ही नहीं सकता तो option number a को cut कर देथे 2 नहीं कोई और साही चलो option number b try करके देखते है अगर मैं b try करता हूं और harmonic mean निकालता हूं तो 6 divided equal to m plus 3 divided equal to m plus mrc दबाता हूं और multiply कर देता हूं with 2 तो मेरा harmonic mean आ जाता है तो चलो option b try करते है 6 divided equal to m plus 3 divided equal to m plus mrc divided equal to multiply by 2 तो मेरा harmonic mean आता है 4 याने कि option number b रेश में बना हुआ है अब aim निकालता हूं इसका aim आएगा 4.5 6 plus 3 divided by 2 अब निकालता हूं GM GM आएगा 6 into 3 का under root याने कि 4.24 अगर अब equation satisfy हो गई तो मेरा option number b बिल्कुल correct है चेक कर दे क्या equation satisfy हो रही है 2 into 4.5 plus 4.24 का square is equal to 27 चेक कर दे 4.5 into 2 m plus 4.24 into equal to m plus mrc answer आए 26.98 याने कि approximately it is 27 मतलब option number b से मेरा hm भी माच हो गया और amgm की जो मैंने value निकाली थी उससे equation भी satisfy हो गई मना मेरा correct answer होगा option number b तो भायो इसे के साथ तुमारे relationship हो जाती है खतम I mean amgm और hm के relationship हो जाती है खतम तुमारे relationship हमेशा चलती रहे दूदो नहाओ फूतो भलो as they say तो भायो अब हम लोग बढ़ते हैं Champions वाला चार्ट की right hand side पर और बात करते हैं median की median जासा कि तुम लोग जानते हो एक positional average है positional average में हम लोग midpoint निकालते हो by looking at the position मैंने पहले भी example दिया था कि अगर मंजिला इमारत कड़ी हो और तुमें midpoint निकाला हो तो तुम इमारत के ऊपर चड़के एक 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 इन snapने नहीं वाले हो तुम लोग मीचे कड़े हो की बोल दोगे यह तीन फ्लोर की building है जो बीच वाला फ्लोर है वो मीडियन है तो सिंपल है जहां position को देखकर average निकाला जाता हो वो कहलाता है positional average और उसमें से median prominent positional average है तो भाई हो जैसे हर mean के होते हैं 3 बच्चे वैसे median के भी होते हैं 3 बच्चे में में 3 series होती है individual discrete और continuous मैं तीनों के बारे में कुछ कुछ लिख देता हूं वैसे exam में सिर्फ individual series पूछा गया है discrete और continuous अभी तक नहीं पूछे हैं तो भाई हमाने आपके लिए तीनों फॉर्मूले लिख दिए individual discrete और continuous individual मैंने दो लाइन लिकी हुई है इधर से काटो उधर से काटो इधर से काटो उधर से काटो जो बीच में बच जाएगा वो median होगा चेक करते हैं individual series का फॉर्मूला तो हो सकते हैं तो मैं एक्जाम में ऐसी इधर से काटो उधर से काटो जो बीच में बच जाए वो median लेकिन इससे पहले हमेशा series को increasing order में जमाना तो अगर मैं series को increasing order में जमाता हूं तो मेरी series कुछ ऐसी देखेगी तो एक बाद मैंने increasing order में जमा दिया तो मैं इधर उधर से काटना शुरू करता हूं देखो काटना कैसे इधर से काटो, उधर से काटो, इधर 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 से काटो, अब बीच में बच गए 16 और 17, अगर मैंने 16 और 17 को भी काट दिया, तो मेरे पास घंटा कुछ बचेगा मीडियन निकालने के लिए, I need to calculate average of 16 and 17, अगर last में दो बच्टे तो मैं दोनों को नहीं आचेकता, तब मेरा मीडियन कुछ भी नहीं आएगा, तो last में जो दो नंबर्स है, मैं निकालने उनका average, तो मीडियन हो जाएगी, 16 प्लस 17 डिवाइड बए 2, याने की 16.5, बहुत सिंपल मीडियन निकालने, एक और question करते हैं, तो एक और सिरीज दे रखी, 8, 7, 6, 5, 11, 12, 18, और बोला है, calculate median, तो सबसे पहले इसको increasing order में जमाँ, तो एक बार increasing order में जमाँ जमा दिया, फिर इदर से काटा, उधर से काटा, इदर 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 से काटा, अगर बीच में सर्फ एक नंबर बचा है तो वो हो जाएगा मीडियन तो यहां पर मेरा अंसर आने वाला है मीडियन इस इक्वल टुएट तो इंडिवीज्वल सीरीज बहुत असान है मैं आपको फॉर्मुला नहीं बताने वाले एवन और ओड के लिए अगर बीच में दो नंबर बच जाए तो दोनों का आवरेज ले लो और अगर बीच में एक ही नंबर बचे तो वो क्यालाएगा मीडियन और काटा पीटी करने से पहले हमेशा इंक्रीजिंग उडर में जमा लेना मेरे भाई अब डिस्क्रीट सीरीज में क्या होगा भाई question x और frequency के साथ given होगा तो by your discrete series में x और f दोनों given होगा यहां पर तुम्हें सबसे पहले निकालना है cumulative frequency तो cumulative frequency आगे 10, 30 और 60 जो last cumulative frequency होती ही वो क्यादाती n देखो पहने ही बता देता हूं यहां से कभी कोई question नहीं आया है यह सिर्व अमलोग formality पूरी कर रहे है क्योंकि 20 days pledge का एक बहुत महत्वपूर objective है कि तुम pass हो जाओ कोई भी concept नहीं चूटे सब कुछ detail में cover हो लेकिन come time में तो ध्यान से देखना लेकिन यह exam में नहीं आया है तो बहुत जादा focus मत करना repeatedly इसके question solve मत करना तो cumulative frequency जो last में होती है वो कहलाती है n अब तुम्हें निकालना है n by 2 n by 2 हो जाएगा 60 by 2 which is 30 अगर तुम लोग notice करोगे तो यह 30 locate होगा between 10 and 30 अब जब तुम लोगोंने n by 2 निकाल लिया यानि 60 by 2 कर लिया which is 30 अब तुम्हें 30 को locate करना है in the cumulative frequency बताओ यह 30 cumulative frequency में कहां पर आएगा यह 30 आएगा 10 और 30 के बीच में यानि कि यह 30 आएगा 10 और 30 के बीच में यानि कि इस class में fall करेगा n by 2 और जब भी n by 2 cumulative frequency के एक section में fall करता है तो आगे वाली cumulative frequency का सामने वाला number median हो जाता है यानि कि यहां पे जो 30 है 30 के सामने वाला number 2 हो जाएगा median तो बहुत असान है discrete n by 2 निकालो n by 2 को locate करो n by 2 जिस भी section में locate होगा उसकी upper limit का सामने वाला x हो जाएगा median अब continuous में x की values group के साथ दे रखी होगी तो x गिवन है 0 से 10 10 से 20 और 20 से 30 यहां पर इसकी जो सामने वाली class है यह कहलाई की median class अब तुम्हें स्थर्फ लगाना है formula, median का formula होता है L1 plus n by 2 minus c divide by f into h L1 होता है median class की lower limit तो तुमारा 10 हो जाएगा L1 f होता है frequency of the median class तो 20 तुमारा हो जाएगा f1 और c होता है median class की पीछे वाली class की cumulative frequency फिर से बोल रहों ध्यान से सुनना c होता है median class की पीछे वाली class की cumulative frequency याने की तुमारा c हो जाएगा 10 और h होता है class length और class length है तुमारी 20 minus 10 तो लगा दो formula, median is equal to 10 plus n by 2 याने की 30 minus 10 divided by 20 into 10 चलो solve कर दे 30 minus 10 20 20 by 21 1 into 10 10 10 plus 10 20 तो तुमारा median आजाएगा भायो 20 बहुत असान question था simply निकालना n by 2 n by 2 को locate करना इंदी cumulative frequency जो cumulative frequency पे n by 2 fall करते है उस cumulative frequency की सामने वाली class हो जाएगी median class फिर लगाना है formula l1 plus n by 2 minus c divided by f into h, f होती है frequency of median class, c होता है cumulative frequency of class preceding the median class यानी median class के पहले वाली class की cumulative frequency कहलाएगी c तो मैंने illustration के लिए question करा दिया है but it is actually not important और exam के time पे तुमें इस पे focus करना ही नहीं चाहिए तो exam में question आते है properties से, median की भी दो धमाके दार property है जो तुमें पता होनी चाहिए पहली property median की यह बोलती है कि median को सिर्फ बीच वाले से फरक पड़ता है आस पास किसी से फरक नहीं पड़ता इसको अच्छे शब्दों में लेख रहते है median is not affected by extremities of the observation तो बहुत आसान सी बात है यह बीच में है टुन्नू और टुन्नू डांस कर रहा है चार सूपर स्टार अभी नेत्रियों के साथ एक है डिपका पादुकोन एक है एश्वर्य राय एक है अलिया बठ और एक है जाकली मेरी फेवरेट जाकली एक है तो जाकली आलिया डिपका और आश यह चारो आसपास नाच रही है तुन्नू के तुन्नू जो है इस पूरी का मीडियन है क्योंकि टुन्नू is in the middle अब मेश ही गाने में एश्वरिया कोई दर कर दूँ और जैकलीन को इधर कर दूब क्या मीडियन सी ख़जाएगा कि टुन्नू अभी मेडियल में और एसलिए गोडिव सी बात है मैं दिपिका आलिया को भी इंटर्चेंज कर दू तो भी कोई फरक नहीं पढ़ना है आश और जाकलीन को भी इंटर्चेंज कर दू तो भी कोई फरक नहीं पढ़ना है यानि तुन्नू के आश पास बॉलीवुड अभी नित्रिया इंटर्चेंज हो जाए लेकिन फिर भी मीडियन तुन्न ही रहेगा इसका बहुत सिंपल सा मतलब है कि मीडियन को आसपास के वाल्यू से फरक नहीं पड़ता मीडियन को सिर्फ पर सिर्फ पड़ता है मिडिल वाल्यू से तो मीडियन इस नॉट अफेक्टेड पाई दिये यह एक इंपोर्टन प्रॉपर्टी है इसलिए जब ओपन इंट्लासिफिकेशन होता है यानि की 0 से 10 10 से 20 और फिर कर दिया 20 अबोव तो 20 अबोव की कोई लिमिट नी है तो यहां पर भी मीडियन निकाली जा सकती है क्योंकि ओपन इंट्लासिफिकेशन से मीडियन को कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि मीडियन इस नॉट अफेक्टेड बाई इसका मतलब के अगर नहीं समझ में आयों तो ध्यान से देखो वैसे तो यह थेयरिटिकल प्रॉपर्टिय है एग्जाम में स्ट्रेट वे थेयरिव कर लेगा लेकिन फिर भी एक बार डराइफ कर लेते सपोर्स एग्जाम ने दिया है 2468 और 10 तो बताओ इसका मीडियन के मीडियन है 6 अब ध्यान से सुनना सम अफ आप्सुलूट डेविएशन अप्सुलूट का मतलब होता है सारे के सारे डेविएशन को पॉजिटिव बना दो इसलिए हम लोग लगाते हैं मॉडूलस तो सम अब आप्सुलूट डेविएशन का मतलब है एक्स माइनस एक्स मीडियन का सम शुड बी मिनिमम तो अगर ऐसा साइन दिखें इंदी एक्जाम तो परिशान मत होना यह सम अप्सुलूट डेविशन फ्रम मीडियन क्योंकि यहां पे एक्स माइनस एक्सम्ड हुआ है तो इसलिए डेविशन अगर दोनों साइ मोड्यविशन लगा है तो अबसुलूट और साममिशन का साइन लगा इसलिए संतो देखते हैं में अगर 14 adult करता हूं तो मेरे पास आता है 2-6 4-6 6-6 8-6 और 10-6 जाने कि –4-2-0-2 और प्लस-4 अगर मैं अब कर देता हूं इसको अंडर मॉडियूलस तो यह मेरे रहीं करा नीगेटिव साइन कनवर्ट हो जाएंगे पॉजिटिव में अगर मैं इन सारे पॉजिटिव डियोशन का संग परूंगा तो मेरे पास अंसर आएगा तो मेरे पास आंसर आएगा 12 प्रॉपर्टी बोलती है कि यह 12 मिनिमम है यानि कि तुम 6 के अलावा कोई भी नंबर लेलो उससे डिवीशन निकालो उस डिवीशन को आपसुलूट बनाओ और फिर सम अफ डिवीशन करो तो तुमारा आंसर हमेशा 12 से जादा आएगा जाओ तो आट हो चेकर लो हम लोग कूल लेतें अगर माच तू लेता हूं एक मीडnehकी जगे तो बहुत सिंबल सी प्रॉपर्टी सम अफ अपसुलूट …… आपसुलूट डिवीशन फ्रम मीड sürं बीच इस मिनिमम यानि पाले अवी मीडिय निकाला जाएस सम मीडम उस ते इहां कि लेलो उससे डिवेशन निकालो उस डिवेशन को पॉजिटिव बना और सम करो तो आंसे ट्वेल से जादा ही आएगा तो यार रखना समफ एपसिलूट डिवेशन फ्रम मीडियन इस मिनिमम प्राक्टिकल नहीं आने वाल है इस पर सिर्फ ठेरी क्वेशन आने वाल है तो मीडियन भी हो गया कहतम हमारा चांपिन चार्ट बड़ा होते जा रहे यह अभी तक का सबसे बड़ा चार्ट है सेंट्रिल टेंडेंसी का लेकिन 12 माक का चार्ट है यार डिजर्फ कर आपना बड़ेगा तो बबाए टेक केर एंड टीव श्मायलिग अगा